हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम को सॉल्व करने जा रहे हैं। बेसिकली क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि लेट से कि हमें 18,000 के नीचे सेल करना होता है एंड अभी जो प्राइस चल रहा है वो निफ्टी का वो है 18,022। तो कई बार हम लोग सेल करते हैं तो ये जो प्राइस होता है, जो भी उस समय इसके आसपास का जो प्राइस होता है 18,022 का, वहीं पर सेल हो जाता है। उसी प्रकार लेट से कि हम लोग सेल करना चाहते हैं 18,050 पे और जब भी हम लोग ऑर्डर को प्लेस करते हैं तो हमारा market order पे ही सेल हो जाता है। तो ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है एंड इसकी वजह से हमें मैक्सिमम टाइम लॉस ही देखने को मिलता है, क्योंकि हमने अगर ऑर्डर ही गलत प्लेस किया है तो हमें तो प्रॉफिट की उम्मीद भी नहीं करनी चाहिए। कई बार हो सकता है कि आप गलत ऑर्डर प्लेस करके भी प्रॉफिट बना लें, लेकिन मैक्सिमम टाइम आप लॉस ही करते हैं। तो आइए आज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं और पूरी तरह से लॉजिकल वे में सीखेंगे। तो यहाँ पर हम लोग टोटल चार तरीके सीखेंगे एंड ये जो चार तरीके मैं बता रहा हूँ ये सभी ब्रोकर्स में कॉमन है। दैट मीन्स कि जो लॉजिक है वो सेम है। अगर आपने यहाँ पर ऑर्डर लगाना सीख लिया तो सारे ब्रोकर्स में आप ऑर्डर को सही तरीके से प्लेस कर पाएंगे। अगर सही तरीके से ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं तो आपकी क्या होंगे, जो विनिंग के प्रोबेबिलिटी होंगे वो सही हो जाएंगे। दैट मीन्स कि आपका ऑर्डर में कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको क्या देखना होगा, आपका स्ट्रेटजी एंड सेटअप। तो आइए इसमें सीखते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको क्लिक कर दिया है एंड थोड़ा सा मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। ओके ठीक है। तो पहला केस लेते हैं हम लोग कि मुझे एग्जैक्टली अभी सेल करना है, जो भी मार्केट प्राइस चल रहा है मैं उसी पर सेल करना चाहता हूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस मुझे अभी सेल करना है। एंड मुझे अभी ये लगता है कि अगर मैं अभी सेल करूंगा तो ये सही प्राइस है एंड यहाँ से प्राइस जो है वो नीचे गिर जाएगी। तो इस केस में क्या करते हैं, हम लोग सेल पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर जो market order है उसको सेलेक्ट करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं sell at market price. That means कि जैसे ही आप ऑर्डर प्लेस करेंगे तो ये 18,022 के आसपास सेल हो जाएगा। तो इसका भी लॉजिक समझ लीजिए। देखिए जो बायर है वो यहाँ पर खड़ा है एंड अभी जो प्राइस चल रहा है वो है 18,022। तो बायर्स यहाँ पर जो भी प्राइस पे बाय करना चाह रहा है उसी पर आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर ये 18,022 है तो आपका जो ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा वो इसी पे होगा। अगर ये 18,000 है तो आपका जो ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा वो होगा 18,000 पर। कई बार क्या होता है कि जो मार्केट होता है वो किसी हायर प्राइस पर चल रहा होता है और जब हम लोग सेल करते हैं तो हमें थोड़ा सा लोअर प्राइस मिलता है। इसका रीजन एक ही है कि जो बायर है वो किसी लो प्राइस पर बाय करना चाहता है, तो उससे आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है, वो आपके हाथ में नहीं है। जब भी आप market order place करेंगे तो जो यहाँ पर बायर अवेलेबल होगा उससे आपका ऑर्डर मैच हो जाएगा। तो ये हो गया आपका फर्स्ट टाइप का ऑर्डर, जिसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग तुरंत सेल कर रहे हैं, हमें किसी भी चीज़ का वेट नहीं करना है। अब आइए सीखते हैं दूसरे तरीके से ऑर्डर को प्लेस करना। तो सबसे पहले हम लोग कंसेप्ट को समझ लेते हैं।
अभी जो प्राइस चल रहा है वो है 18,022 एंड मुझे 18,000 के नीचे सेल करना है, below 18,000। Remember below 18,000, okay, not at 18,000। कई लोग ये मिस्टेक कर देते हैं कि आ, उनमें क्या होता है कि 18,000 के नीचे सेल करना होता है एंड वो जो प्राइस डालते हैं वो 18,000 डालते हैं। तो बिलो 18,000 मतलब इसमें से कुछ कम, वो हो सकता है 17,999 हो या 0.5 हो, 0.6 हो, बट 18,000 से कम होना चाहिए। तो इसमें कई लोगों को प्रॉब्लम होता है, वो एट 18,000 पर सेल कर देते हैं, तो ऐसा ना करें। अब आइए सीखते हैं कि इसको किस प्रकार से ऑर्डर को प्लेस करते हैं। तो यहाँ पर आपने सेल पर क्लिक किया एंड आपको यहाँ पर एसएल सेलेक्ट करना होता है। एसएल मतलब stop Loss order. मुझे 18,000 के नीचे सेल करना है, 17,999.5 एंड यहाँ पर मैंने डाल दिया 17,999। तो सबसे पहले आपको एक ट्रिगर प्राइस यहाँ पर देना होता है जो कि 18,000 से कम होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने 18,000 में 0.5 का माइनस कर दिया एंड उसके बाद जैसे ही मेरा ऑर्डर ट्रिगर होगा तो उसका जो नेक्स्ट प्राइस होगा उस पर मेरा सेल हो जाएगा। तो ये मैंने डाला 17,999 का। याद रखिएगा जब भी आप सेल ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं तो ट्रिगर प्राइस बड़ा होना चाहिए आपके सेलिंग प्राइस से, क्योंकि पहले आपका ऑर्डर ट्रिगर होगा एंड उसके बाद आपका सेल होगा। तो आई होप कि आपको Stop Loss Order भी काफ़ी क्लियर होगा। अब बात करते हैं थर्ड तरह की ऑर्डर की। अब इस केस में हम लोग क्या करते हैं कि लेट से हम लोग जो सेल करने जा रहे हैं वो है 18,050 पे, मतलब प्राइस किसी लोअर लेवल पर है और हम लोग किसी हायर लेवल पर सेल कर रहे हैं। हमें ये लगता है कि ये रिट्रेस करके यहाँ पर आएगा एंड यहाँ से नीचे गिरेगा। तो बेसिकली रिट्रेसमेंट में हम लोग इस प्रकार के ऑर्डर को एग्जीक्यूट करते हैं। मतलब क्या करते हैं कि जो भी प्राइस चल रहा होता है उसके ऊपर हम लोग सेल करने की कोशिश करते हैं। तो आइए इसको भी सीखते हैं। तो यहाँ पर सेल में जाएंगे एंड यहाँ पर लिमिट हम लोग सेलेक्ट करते हैं। This is called limit order. और यहाँ पर हम लोग प्राइस क्या डालते हैं, 18,050। जैसे ही 18,050 आएगा आपका ये जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग limit order को प्लेस करते हैं। एक बार कंसेप्ट को फिर से समझिए। प्राइस जो है वो किसी लोअर लेवल पर है और हमें किसी हायर लेवल पर सेल करना है, तो इस केस में हम लोग limit order को सेलेक्ट करते हैं। प्राइस किसी हायर लेवल पर है और हमें यहाँ पर 18,000 पर सेल करना है, मतलब किसी लोअर लेवल पर सेल करना है, तो इस केस में Stop Loss Order को यूज करते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एक है एसएलएम। कई ब्रोकर्स में ये नहीं है, लेकिन मैं फिर भी बताऊंगा इससे क्या होगा कि आपको पूरा नॉलेज मिलेगा। तो अगर हम लोग यहाँ पर एसएलएम सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ट्रिगर प्राइस ही देना होता है। That means कि अगर मुझे 18,000 के नीचे सेल करना है तो मैं यहाँ पर क्या डालूंगा, 17,999.5।
तो यहाँ पर मैं डालता हूँ seventeen thousand triple nine point five. अब जैसे ये ऑर्डर ट्रिगर होगा ये वेट नहीं करेगा और ये यहाँ पर ये कुछ नहीं देखेगा कि यहाँ पर प्राइस क्या है, वो डायरेक्टली सेल कर देगा। तो आई होप कि आपको चारों ऑर्डर क्लियर होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं डेफिनेटली वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। Thanks for watching.